जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर जूनियर हाई स्कूल सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए यहाँ पर आपको सामान्य ज्ञान और समसामयिक घटना तार्किक ज्ञान से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है तो भाई देख लेते हैं। देखिए आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि यहाँ पर देखिए, आपदा प्रबंधन में उनकी योगदान के लिए किस संस्था को सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया? तो ये आपके लिए बताना है किस संस्था को ये जो है पुरस्कार प्रदान किया गया है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा, क्या होगा right answer? Sustainable environment and ecological development society, जो ये है SEEDS, इसको जो है आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2021 प्रदान किया गया है। क्वेश्चन नंबर 2 आपसे यहाँ पर पूछा गया है कि हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2021 रिपोर्ट हाल ही में जारी की गई है। इस रिपोर्ट के संदर्भ में निम्न कथन में से कौन सा कथन सत्य है? सत्य कथन का चयन करना है। यहाँ पर कोट भी दिए गए हैं आपके, तो यहाँ पर आपका सत्य कथन जो है वह विकल्प नंबर डी राइट आंसर, यानी कि यहाँ पर तीनों कथन सत्य हैं। इस पासपोर्ट रैंकिंग रिपोर्ट में शीर्ष स्थानों पर एशियाई देश हैं और रिपोर्ट में 85वें स्थान पर भारत है। रिपोर्ट में जापान पहले और अफगानिस्तान अंतिम स्थान पर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 3 पूछा गया है कि सरकार ने लोकसभा और विधानसभा के प्रत्याशियों को चुनावी खर्च की सीमा 10% की बढ़ोतरी की है। इस बढ़ोतरी के बाद विधानसभा चुनाव के प्रत्याशियों को चुनावी खर्च की सीमा तय की गई है। अब कितनी तय की गई है ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। 4 विकल्प दिए गए हैं, तो आपके यहाँ पर सही आंसर है 30.8080 लाख रुपए जो है तय की गई है। तो विकल्प नंबर बी राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर 4 पूछा, मुक्त आकाश संधि हाल ही के दिनों में सुर्खियों में रहा है। इस संधि के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इस संधि के संदर्भ में आपके लिए सत्य कथन का चयन करना है। तो क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर डी होगा, यानी कि 1 2 3 ये जो तीनों कथन यहाँ पर दिए गए हैं ये तीनों कथन सत्य हैं। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 5 पूछा गया है कि जनवरी 2021 में आयोजित 70वें स्कॉच चैलेंजर अवार्ड में किस संगठन को ई गवर्नेंस में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन प्राप्त हुआ था? तो ई गवर्नेंस में सर्वश्रेष्ठ जो प्रदर्शन प्राप्त हुआ था इसके लिए वह किसको प्राप्त हुआ था? तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 5 का राइट आंसर जो है वह आपका विकल्प नंबर सी यानी कि जनजातीय मामलों का मंत्रालय, इसको ये प्राप्त हुआ था। तो विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 6 पूछा है, social entrepreneurship of the year 2020 award से सम्मानित किया गया है। तो इसको किसको सम्मानित किया गया है ये आपके लिए बताना है। इस अवार्ड से सम्मानित जो किया गया है वह किसको किया गया है? तो अशरफ पटेल आपका विकल्प नंबर ए कहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 7 पूछा है, मध्य प्रदेश के किस शहर को हाल ही में यूनेस्को की विश्व धरोहर शहरों की सूची में शामिल किया गया है? किसको शामिल किया गया है? ग्वालियर, ओरछा, खजुराहो, केरल। सॉरी ये तीन है आपकी, चार विकल्प आपकी कूट में दिए गए हैं। तो आपके यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 7 का राइट आंसर है सी यानी कि ग्वालियर, यहाँ पर सी में हो जाएगा 1 और 2, ग्वालियर और ओरछा आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका 8 दिया गया है कि अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस जो मनाया जाता है कब मनाया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर 8 का राइट आंसर है 3 दिसंबर को। कब मनाया जाता है? 3 दिसंबर, यानी कि विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर होगा 8 का। क्वेश्चन नंबर 9 क्या पूछा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में माल ढुलाई के लिए विशेष रेल मार्ग न्यू खुर्जा खंड का उद्घाटन किया है। इस रेल मार्ग के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? वह कथन का चयन करना है यहाँ पर। तो कोट भी दिए गए हैं और क्वेश्चन नंबर है आपका 9 और 9 का जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर डी, यानी कि यहाँ पर ये आपको तीनों कथन जो यहाँ पर दिए गए हैं वह तीनों कथन कैसे हैं, सत्य हैं। तो विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका 10 पूछा है, विश्व में किसी भी देश में सबसे लंबे समय तक पद पर रहने वाले शेख खलीफा बिन सलमान अल खलीफा किस देश के प्रधानमंत्री थे जिनका हाल ही में निधन हो गया है? ये आपके लिए बताना है। सबसे लंबे समय तक जो है वह पद पर रहे हैं प्रधानमंत्री के, और ये जो है इनका हाल ही में निधन हो गया है। तो ये आपके यहाँ पर सही आंसर होगा, किस देश के हैं? तो आपका 10 का राइट आंसर है बहरीन। बहरीन यानी कि विकल्प नंबर 1 आपका यहाँ पर सही आंसर है। गौतम बुद्ध ने खालिस्तान में जो है धम्म चक्कप बत्तन सत्य यानी कि धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र का उपदेश दिया। कहाँ पर दिया था ये आपके लिए बताना है। तो धर्म चक्र प्रवर्तन सूत्र का जो उपदेश दिया था कहाँ पर दिया था? तो क्वेश्चन नंबर 11 का डी राइट आंसर है यानी कि सारनाथ। ये तो सभी के लिए पता होगा, सारनाथ बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 12 आपसे यहाँ पर पूछा गया है, खगोलविद बराह तिमिर सॉरी खगोलविद हैं बराह मिहिर और कवि कालिदास किसके दरबार का हिस्सा थे? किसके दरबार का हिस्सा थे ये आपके लिए बताना है। तो 12 का राइट आंसर है विक्रमादित्य। विक्रमादित्य आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर 13 है, लोहे और रक्त की नीति किसने अपनाई? तो लोहे और रक्त की जो नीति अपनाई वह किसने अपनाई? तो 13 का राइट आंसर है आपका बलबन। बलबन आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। भक्ति आंदोलन को उत्तर भारत में लाने का श्रेय इनमें से किसको जाता है? तो ये तो क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है। भक्ति आंदोलन को उत्तर भारत में लाने का जो श्रेय जाता है वह जाता है रामानंद को।
प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर जो है कहाँ पर स्थित है? ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। ये मंदिर प्रसिद्ध है आपका विरूपाक्ष, और ये मंदिर कहाँ पर है? तो 15 का आपका जो सही आंसर होगा वह विकल्प नंबर 1 यानी कि हम्पी। हम्पी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। भारत में काजू का प्रथम परिचय किन लोगों ने कराया? भारत में काजू का प्रथम जो परिचय किन लोगों ने कराया? तो डच, फ्रांसीसी, ब्रिटिश या पुर्तगाली। तो आपके यहाँ पर 16 का जो सही आंसर है वह आपका 16 का विकल्प नंबर डी यानी कि पुर्तगाली। पुर्तगाली आपका सही आंसर है। हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856, जिसे जो है अधिनियम 1856 भी कहा जाता है, और 26 जुलाई 1856 को लागू हुआ था, जिसे लॉर्ड खालिस्तान द्वारा पारित किया गया था। तो इसको किसके द्वारा जो है पारित किया गया था? तो आपके यहाँ पर सही आंसर है 17 का विकल्प नंबर सी यानी कि लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग द्वारा इसे पारित किया गया था। तो विकल्प number C right answer. Question number 18 है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है। आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर होगा स्वामी दयानंद सरस्वती। स्वामी दयानंद सरस्वती राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 19 है कि असहयोग आंदोलन कब वापस ले लिया गया? तो असहयोग आंदोलन को वापस लिया गया था और कब लिया गया था ये आपके लिए बताना है। असहयोग आंदोलन तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 19 का विकल्प नंबर 1 यानी कि फरवरी 1922 को। फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन वापस ले लिया गया था। और क्वेश्चन नंबर 20 पूछा है, हड़प्पा सभ्यता के एक हिस्से लोथल की खुदाई की खोज किसने की थी? तो लोथल की खुदाई की जो खोज की थी वह किसने की थी? तो आपका सही आंसर है क्या है? S R Rao. S R Rao आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 21 है, भारत का सबसे बड़ा एकल द्वीप सुदूर दक्षिण में कौन सा है? तो वह बताना है आपके लिए, एकल द्वीप सुदूर है दक्षिण में है, कौन सा है भारत का सबसे बड़ा है? और 21 का राइट आंसर है डी यानी कि ग्रेट निकोबार द्वीप। ग्रेट निकोबार द्वीप आपका सही आंसर होगा। काराकोरम पर्वत श्रृंखला में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो काराकोरम पर्वत श्रृंखला जो है इसमें सबसे ऊंची चोटी है नंदा देवी, नंगा पर्वत या माउंट K2 या माउंट एवरेस्ट। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है 22 का आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर विकल्प नंबर बी यानी कि K2। K2 आपका यहाँ पर सही आंसर है, जिसको गॉडविन ऑस्टिन बोलते हैं। K2 इसका जो है शॉर्ट फॉर्म है K2, तो माउंट K2 आपका यहाँ पर सही आंसर है। वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारत में नहीं है? चिनाब, सतलज, ब्यास या रावी। नदी बताना है जिसका उद्गम स्थल भारत में नहीं है, तो बताइए कौन सी वह नदी है? तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर है 23 और 23 का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर सी यानी कि सतलज। सतलज आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 24 है, खादर और बांगर निम्नलिखित में से किस प्रकार की मिट्टी है? काली, लाल, जलोढ़ या लेटेराइट। क्वेश्चन नंबर 24 का सही आंसर बताना है। खादर और जो बांगर मिट्टी है ये किस प्रकार की मिट्टी है? तो 24 का राइट आंसर विकल्प नंबर आपका बी यानी कि जलोढ़ आपका यहाँ पर सही आंसर है। जलोढ़ आपका राइट आंसर बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर जो अगला पूछा गया है क्वेश्चन नंबर 25 क्या पूछा गया है तो यहाँ पर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, ये आपका क्वेश्चन नंबर 25, निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय कृषि की मुख्य विशेषता नहीं है? देखिए कृषि की मुख्य विशेषता नहीं है, भारतीय कृषि की मुख्य विशेषता नहीं है, तो कौन सी नहीं है? तो 25 का राइट आंसर विकल्प नंबर डी, इसमें औद्योगिक फसलों की प्रधानता है। ये जो है ये भारतीय कृषि की मुख्य विशेषता नहीं है। क्वेश्चन नंबर 26 पूछा कौन सा कृत्रिम बंदरगाह है? कृत्रिम बंदरगाह आपके लिए 26 में बताना है, तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? 26 का राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा चेन्नई। चेन्नई आपका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किसने सबसे पहले 1935 में संविधान सभा का जो है सुझाव प्रस्तावित किया था? नेहरू, जेपी नारायण गांधी या MN Roy. तो किसने सबसे पहले यानी कि किसने पहले 1935 में संविधान सभा का सुझाव प्रस्तावित किया? तो 27 का राइट आंसर है डी यानी कि MN Roy. Question number 28 पूछा है अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने हेतु संविधान प्रावधान, अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने से संबंधित प्रावधान भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किसके एक भाग में जो है भाग के रूप में उल्लिखित हैं, ये आपके लिए बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 28 का जो सही आंसर है 28 का, वह है आपका राइट आंसर 28 का विकल्प नंबर यहाँ पर बी यानी कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के रूप में उल्लिखित हैं, तो विकल्प नंबर बी राइट आंसर होगा। राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष कौन होते हैं? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या लोकसभा अध्यक्ष। तो राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष पूछा है तो राज्यसभा के पदेन अध्यक्ष जो होते हैं वह उपराष्ट्रपति होते हैं। संसद के खर्च किसके द्वारा नियंत्रित किए जाते हैं? तो संसद के जो खर्च होते हैं ये किसके द्वारा नियंत्रित किए जाते हैं, 30 में आपके लिए बताना है। तो आपका राइट आंसर होगा नियंत्रक और महालेखा परीक्षक आपका सही आंसर यहाँ पर है। भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण उपलब्ध है लोकसभा में, राज्य विधानसभा में, पंचायती राज्य निकायों में या उपरोक्त सभी स्थानों पर। 31 का राइट आंसर बताना है। भारत में महिलाओं के लिए आरक्षण उपलब्ध है, कहाँ पर उपलब्ध है? तो 31 का सी राइट आंसर है, क्या है? पंचायती राज्य निकायों में। क्वेश्चन नंबर आपका 32 है, नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है ये आपके लिए बताना है। तो नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर 32 का विकल्प नंबर डी यानी कि प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 33 पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र है? कृषि है, सहकारिता है, उद्योग या उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 33 है और 33 का सही आंसर आपके लिए यहाँ पर बताना है। तो कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र है? तो 33 का राइट आंसर एक यानी कि कृषि आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका 34 पूछा है, भारत में सिक्कों की सिक्कों की ढलाई का एकमात्र अधिकार खालिस्तान के पास है। तो किसके पास है? भारतीय स्टेट बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक, भारत सरकार या भारत की सुरक्षा मुद्रण और मीटिंग निगम लिमिटेड। तो 34 का आपका जो सही आंसर है वह आपका विकल्प नंबर सी यानी कि भारत सरकार। भारत सरकार आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 35 पूछा है कि 2001 और 2011 की जनगणना के बीच भारत की जनसंख्या में खालिस्तान प्रतिशत वृद्धि हुई है। कितने प्रतिशत जो है वृद्धि हुई है 2001 से 2011 के बीच के जनगणना के बीच में कितनी जनसंख्या में वृद्धि हुई है? तो 35 का राइट आंसर है आपका 17.70% वृद्धि हुई है 2001 से 2011 की जनगणना के बीच में जनसंख्या में भारत की। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 36 पूछा है, क्या पूछा है? भारत में राष्ट्रीय आय की गणना निम्नलिखित में से किसके द्वारा की जाती है? योजना आयोग, वित्त मंत्रालय, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। देखिए राष्ट्रीय आय की जो गणना की जाती है भारत में ये किसके द्वारा की जाती है? तो 36 का सी होगा केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन होता है जो इसके द्वारा की जाती है राष्ट्रीय आय की गणना। समुद्री जल का औसतन खारापन होता है तो कितने प्रतिशत होता है? समुद्री जल का औसतन खारापन होता है कितने प्रतिशत? तो 37 का राइट आंसर है सी यानी कि 3.5%। क्वेश्चन नंबर आपका 38 है, निम्नलिखित में से कौन सा बायोडिग्रेडेबल सामग्री नहीं है, यानी कि जैव निम्नीकरणीय नहीं है? तो बताइए कपास, जानवरों की हड्डियां, एल्यूमिनियम फॉइल या लकड़ी। तो क्वेश्चन नंबर है आपका 38 और 38 का आपका जो सही आंसर है वह है आपका 38 का विकल्प नंबर सी यानी कि एल्यूमिनियम फॉइल आपका यहाँ पर फॉइल है, एल्यूमिनियम फॉइल आपका सही आंसर होगा। निम्नलिखित में से क्या जलीय निकाय में होने वाले प्रदूषण में योगदान प्रदान नहीं करता? भारी धातु या माइक्रोप्लास्टिक्स या ओजोन या कीटनाशक। तो निम्नलिखित में से क्या जलीय निकाय में होने वाले प्रदूषण में योगदान प्रदान नहीं करता? 39 का बी यानी कि ओजोन आपका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 40 है, निम्नलिखित में से किसके परिणाम स्वरूप पानी की गुणवत्ता में गिरावट आई है? तो किसके परिणाम स्वरूप पानी की गुणवत्ता में क्या आई है? गिरावट आई है। तो बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 40 है और आपका सही आंसर है यहाँ पर विकल्प नंबर 1 गंदे पानी का सही से निपटान न करना। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 41 पूछा है, पराध्वनिक गति का मापांकन किस इकाई से होता है? तो मैक, रेक्टर या नॉट या हर्ट्ज। तो पराध्वनिक गति का मापांकन पूछा है किस इकाई से होता है? तो 41 का सही आंसर विकल्प नंबर 1 यानी कि मैक। क्वेश्चन नंबर आपका 42 पूछा है, प्रकाश के पथ में एक खालिस्तान वस्तु के आने पर छाया का निर्माण होता है? पारदर्शी होता है या फिर प्रकाशमान या पारभासी या अपारदर्शी। तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 42 है और 42 का सही आंसर है आपका डी यानी कि अपारदर्शी। क्वेश्चन नंबर 43, निम्नलिखित में से कौन एक रेडियोधर्मी तत्व नहीं है? तो रेडियोधर्मी तत्व नहीं है पूछा है आपसे, तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 43 का विकल्प नंबर डी यानी कि कैडमियम। कैडमियम आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर 44, पीतल मिश्रण है किस किस का? टिन और तांबा, टिन तांबा और जस्ता, टिन जस्ता, जस्ता और तांबा। तो आपका 44 का सही आंसर जो यहाँ पर होगा कि पीतल मिश्रण है, तो जो पीतल मिश्रण है ये जस्ता और प्लस तांबा, जस्ता और तांबा को मिलाकर जो है पीतल का निर्माण होता है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 45 क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग पुरुषों की तुलना में महिलाओं में बहुत कम होता है? वह रोग बताने हैं आपके लिए कौन सा रोग है। वह क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर 46, बताइए। चार विकल्प दिए गए हैं और वह कौन सा रोग है जो पुरुषों की तुलना में महिलाओं में बहुत कम होता है? तो आपका 45 का राइट आंसर होगा यहाँ पर विकल्प नंबर आपका डी राइट आंसर होगा। डी आपका यहाँ पर सही आंसर है, वर्णांधता, ये आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है। तो कलर ब्लाइंडनेस आपका राइट आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर 46 है आपका, निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी से रिकेटस की बीमारी होती है? ये क्वेश्चन तो कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि वह कौन सा विटामिन है जिसकी कमी से रिकेटस जो रोग होता है, इस रोग या बीमारी होती है रिकेटस की, तो वह विटामिन है कौन सा विटामिन? तो 46 का एक राइट आंसर हो विटामिन डी। तो विटामिन डी जो होता है इसकी कमी से रिकेटस जो रोग होता है ये रोग होता है विटामिन डी की कमी से। इस प्रकार अपने यहाँ पर अब यहाँ पर 50 क्वेश्चन कंप्लीट करना था, तो यहाँ पर आपके जो है अब आ गए हैं यहाँ पर जो रीजनिंग से संबंधित आपके यहाँ पर क्वेश्चन आ गए हैं यहाँ पर, तो ये आप 2-3 क्वेश्चन छोड़ देते हैं, फिर हिंदी के क्वेश्चन है। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए जय हिंद।